सिंह राशि वालों का आज का राशिफल यानी कि 14 मार्च 2020 का राशिफल। तो जय सिया राम दोस्तों, आइए आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं और जानते हैं पूरे विस्तार से सिंह राशि वालों के आज के दिन के बारे में। लेकिन दोस्तों, सबसे पहले हम जानेंगे 14 मार्च के पंचांग के बारे में। तो आज तिथि है षष्ठी, नक्षत्र है विशाखा, पक्ष है कृष्ण पक्ष और दिन है शनिवार। आज के दिन सूर्योदय हो रहा है छः बज के इकतीस मिनट में, सूर्यास्त है छः बज के उनतीस मिनट में, चंद्रोदय है ग्यारह बज के इकतालीस मिनट पीएम में और चंद्रास्त है नौ बज के बावन मिनट एएम में। ऋतु है वसंत और आज का दिन काल है ग्यारह घंटे संतावन मिनट इकतालीस सेकंड का। महीना है चैत्र और आज आपके लिए शुभ समय है दोपहर के बारह बज के छः मिनट से बारह बज के चौवन मिनट तक। अशुभ काल शुरू होता है सुबह के छः बज के इकतीस मिनट से सात बज के उन्नीस मिनट तक। दोबारा ये शुरू होता है सात बज के उन्नीस मिनट से आठ बज के सात मिनट ए एम तक। राहु काल शुरू होता है सुबह के नौ बज के इकतीस मिनट से ग्यारह बजे तक और दिशा शूल है पूरब दिशा की ओर। तो ये था आज का पंचांग। अब हम जानेंगे आपके आज के दिन के बारे में, लेकिन उससे पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, इसके बेल आइकन को ऑल पे ऑन कर दें और इस वीडियो को पूरा देखने के बाद इस वीडियो के नीचे एक अच्छा सा प्यारा सा कमेंट कर दें और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। और इस वीडियो के लास्ट में आपके लिए आपके आज के दिन का शुभ रंग, शुभ अंक और अनोखा टोटका है, तो आप उसे भी देखें और आजमाएं। तो सिंह राशि वालों, सबसे पहला है आपका व्यापार व्यवसाय, आपका कामकाज। दोस्तों, कामकाज के लिहाज से आपका समय सामान्य रहने वाला है। सिंह राशि के लोग आज के दिन अपने खाली वक्त में रचनात्मक काम करने का प्लान तो बनाएंगे, लेकिन उस प्लान पर आप लोग अमल नहीं करने वाले हो। आप लोग आज के दिन अपने कामकाज में सिर्फ योजना बनाओगे, लेकिन योजना बनाने से आपका कार्य क्षेत्र बेहतर नहीं होगा। इस बात को आप ध्यान में रखें और अपने योजना को धरातल पर उतारने का प्रयास करें।
इसके बाद आता है आपका प्रेम संबंध। मित्रों, प्रेम संबंध के लिहाज से आपका समय काफ़ी ज़्यादा खराब रहने वाला है। आज के दिन अगर अपने प्रेमी या अपने प्रेमिका से आप मिलते हो तो अपने व्यवहार में आप विनम्रता रखें। अगर उनसे आप दुर्व्यवहार करते हो तो आपका प्रेम संबंध खराब हो जाएगा और फिर आप दोनों में नोक झोंक हो जाएगी। इस बात को आज के दिन आपको याद रखना होगा। इसके बाद आता है आपका पारिवारिक जीवन। तो आज के दिन आपका पारिवारिक जीवन काफ़ी ज़्यादा बेहतर और शानदार रहने वाला है। आज के दिन आप घर वालों की भलाई के लिए कुछ कार्य करें। अगर आपके घर परिवार में किसी व्यक्ति को किसी भी वस्तु की आवश्यकता हो तो आप सबसे पहले अपने घर वालों के ऊपर ध्यान दें, इससे आपका पारिवारिक जीवन बेहतर होगा। इसके बाद आता है आपका धन संपत्ति। दोस्तों, पैसों के लिहाज से भी आपका समय सही रहने वाला है। सिंह राशि के जो भी लोग अपनी जमा पूंजी पारंपरिक तौर पर निवेश करेंगे उन लोगों को आज के दिन फायदा काफ़ी ज़्यादा होने वाला है। तो अब जानते हैं आपके आज के शुभ रंग, शुभ अंक के बारे में। तो सिंह राशि वालों, आज आपके लिए शुभ अंक है छः और शुभ रंग है आपके लिए नारंगी और सुनहरा। आज आपके लिए उपाय क्या है कि आप कुत्ते को रोटी खिलाएं। इस उपाय को फॉलो करने से आपका आज का दिन शानदार हो जाएगा और आपको कहीं कोई दिक्कत, कहीं कोई समस्या नहीं आएगी।